नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। Rahul Gandhi की भारत जोड़ो अन्याय यात्रा पर संकट के बादल मंडराते हुए दिख रहे हैं। यात्रा 14 जनवरी से शुरू होनी है। यात्रा की शुरुआत Manipur की राजधानी Imphal से होगी, लेकिन अभी तक कांग्रेस को इस यात्रा की अनुमति Manipur सरकार की तरफ से नहीं मिली है। Imphal के हप्ता कांगजेईबुंग से यात्रा की शुरुआत का प्लान बनाया गया है, पर परमिशन ना मिलने की वजह से ये प्लान चौपट होता नजर आ रहा है। तो कैसे Rahul Gandhi की यात्रा फंसती नजर आ रही है, बताएंगे आपको। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
जहां से इस यात्रा की शुरुआत होनी है उसको लेकर खबर है कि अभी तक परमिशन नहीं मिली है। क्या कुछ परमिशन को लेकर पेच फंसा हुआ है?
देखिए, परमिशन मिलनी भी नहीं है। जिस तरीके से Rahul Gandhi ने यात्रा की शुरुआत करने के लिए Manipur को चुना है, वो सबसे बड़ी राजनीति है। और आज K.C. Venugopal क्या कह रहे हैं कि इसका राजनीतिकरण नहीं किया जाए,
कह रहे हैं कि राजनीतिक यात्रा नहीं है।
ये राजनीतिक यात्रा नहीं है, नफरत खत्म करने की यात्रा है। नफरत जो कांग्रेस ने फैलाया, नफरत जिसके आधार पर कांग्रेस अब तक शासन करती रही है, वो हटाने के लिए Rahul Gandhi Manipur चुनते हैं। Manipur में ये भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकालेंगे। मतलब Manipur के किन लोगों को न्याय दिलाने की बात कर रहे हैं? उन कुकियों को जो पहाड़ों पर बैठकर वहां से घाटी के लोगों को निशाना बनाता है, और ये Imphal से यात्रा की शुरुआत करने वाले हैं। अब Manipur सरकार का मानना क्या है? जैसा कि कहा गया है रिपोर्ट्स में कि K.C. Venugopal ने कहा कि वहां पर हम परमिशन के लिए एक सप्ताह पहले ही एप्लीकेशन दे चुके हैं, लेकिन जब अधिकारियों से बात करते हैं तो वो कहते हैं कि अभी सीएम एन बीरेन सिंह के पास ये फाइल पहुंच चुकी है, वहां से जब आदेश मिलेगा तो उसके बाद हम बात करेंगे कि परमिशन दी जाए या न दी जाए। लेकिन ये परमिशन क्यों नहीं दी जानी चाहिए, इसके पीछे एक नहीं कई वजह है। पहली वजह तो यह है, Manipur में अभी भी हिंसा पूरी तरीके से थमा नहीं है, अभी भी छिटपुट घटनाएं होती रहती है। पिछले एक सप्ताह में तीन लोगों को टारगेट करके मार दिया गया, उसके बाद फिर से कर्फ्यू, कुछ जगहों पर कर्फ्यू में छूट दे दी जाती है और दूसरे जगह पर कर्फ्यू लगाई जाती है। अब ऐसे हालात में हो सकता है कि 14 जनवरी को जब Rahul Gandhi की यात्रा वहां से शुरू हो और फिर से कर्फ्यू लगा दी जाए, क्योंकि वहां के हालात पूरी तरीके से नियंत्रण में नहीं है। दूसरी बात, अगर कर्फ्यू की स्थिति न हो तो भी अशांति, हिंसा पैदा होने और फैलाए जाने की संभावना है।
और अगर आप उन क्षेत्रों में ही, जो क्षेत्र पहले से ही हिंसा भड़क रहा है जहां, वहां से आप यात्रा निकालते हो, आप बात कर रहे हो भारत जोड़कर न्याय दिलाने की, उसके लोगों में आपने क्या लिखा है? यात्रा तब तक होगी जब तक न्याय नहीं मिल जाता। अब न्याय तक यात्रा आप अनवरत करते रहेंगे तो वहां पर न्याय अन्याय की बात में कांग्रेस की पॉलिसी क्या रही है? अभी तक जो कांग्रेस का स्टैंड है मैतेई और कुकियों के बीच चल रहे इस जंग के बीच में, वो कम से कम तो कांग्रेस को बताना चाहिए। अभी तक वो छिपा के रखे हुए हैं, कभी-कभी बीच-बीच में पार्लियामेंट के अंदर या फिर Manipur जब Rahul Gandhi गए तो उन्होंने इस बात की ओर इशारा किया था कि Manipur में मैतेई बहुसंख्यक है और कांग्रेस इस समय पूरे हिंदुस्तान में घूम घूम कर क्या कह रही है, ओबीसी, दलित और साथ ही अल्पसंख्यकों के अधिकारों की सुरक्षा के लिए Rahul Gandhi यात्रा पर निकले हैं। अन्याय किसके साथ हो रहा है? अल्पसंख्यकों के साथ, Rahul Gandhi की नजर में, कांग्रेस की नजर में। अब वहां पर जो पहले Rahul Gandhi गए थे जब Manipur में हिंसा भड़की हुई थी, तो उस समय इन्होंने क्या कहा था? यही कहा था कि Manipur एक स्टेट नहीं बचा, Manipur में दो स्टेट हो चुका है, एक कुकियों का, दूसरा मैतेइयों का। कुकियों के इलाके में जाओ तो आपको ये कहा जाता है कि कोई भी मैतेई सिक्योरिटी गार्ड आप अपने साथ मत ले जाओ, किसी की हत्या हो सकती है। मैतेई के इलाके में जाओ तो आपको कहा जाता है कि आप कोई भी कुकी सिक्योरिटी गार्ड लेके ना जाओ, उसकी हत्या हो सकती है। मतलब Rahul Gandhi ने ये कुकी और मैतेई के आधार पर पूरे Manipur को बांट दिया। देखिए, जो स्थितियां पैदा हुई है और जो अब तक चल रही है, उसमें आपने क्या किया? आपने कहा कि एडमिनिस्ट्रेशन में बैठे हुए जो कुकी मैतेई हैं, जो सरकार में हैं, जो पुलिस अधिकारी हैं, जो आईएएस आईपीएस हैं या कोई भी अधिकारी जो वहां पर काम कर रहे हैं, उसके बीच भी कुकी और मैतेई की भावना आ चुकी है, जो वास्तविकता नहीं है। वास्तविकता यही है जो अमित शाह ने संसद के अंदर कहा था। उन्होंने कहा था कि जिस तरीके से म्यांमार से ड्रग्स लाए जा रहे हैं और एक हजार अड़सठ से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया गया जो ड्रग कार्टेल चलाते थे इस सरकार में, उससे जो पहाड़ पर म्यांमार के बॉर्डर पर बैठे हुए लोग हैं उनको परेशानी होने लगी। और उस परेशानी में सबसे ज्यादा शामिल कौन हुए? पहाड़ पर जो रहते हैं वो कुकी हैं। और उन लोगों की समस्याएं बढ़ाने के लिए ड्रग कार्टेल ने एक नया तरीका डेवलप किया, क्योंकि ये मामला तो सरकार का था ही नहीं, ये मामला तो न्यायपालिका का था। हाई कोर्ट ने कहा था मैतेइयों को ट्राइब्स के सूची में डालने पर विचार किया जाना चाहिए। और कुकियों ने हंगामा कर दिया। राहुल गांधी ने कभी इस बात का जिक्र किया? ये तो बार बार कह रहे हैं कुकियों के साथ अन्याय हो रहा है क्योंकि 90% कुकी जो हैं क्रिश्चियन हैं। तो अब ऐसे माहौल में जहां पर हिंसा अभी खत्म नहीं हुई, एक तरीके से दो ट्राइब्स के बीच जंग चल रहा है, वहां पर एक रैली यात्रा निकालते हो और फिर आप बात क्या बोलोगे कि एक के साथ अन्याय हो रहा है, सरकार है जो विफल हो गई है, यहां पर कंट्रोल नहीं हो रहा है, हिंसा भड़क रही है। तो उन लोगों को संबल मिलेगा जो इस हिंसा के पीछे बैठे हैं। और आपके किसी भाषण से अगर फिर से हिंसा भड़क गई तो फिर राहुल गांधी को तो तत्काल गिरफ्तार करना पड़ेगा।
बिल्कुल सर, वो वो भी हमें याद करना चाहिए था जब हिंसा भड़की हुई थी, तनाव की स्थिति थी, तो राहुल गांधी Manipur पहुंचे थे, उनके विमान को उतरने भी नहीं दिया गया था, फिर भी वो जबरदस्ती करने लगे थे और राहुल गांधी का जमकर विरोध भी Manipur के अलग अलग जगहों पे हुआ था। तो क्या राहुल गांधी Manipur से जब यात्रा की अगर शुरुआत करते हैं, सब कुछ ठीक ठाक रहता है, परमिशन मिल भी जाती है, तो क्या उनको विरोध का सामना नहीं करना पड़ेगा?
विरोध तो होगा और विरोध तो अभी भी हो रहा है। कांग्रेस की पॉलिसी का विरोध हो रहा है क्योंकि पूरे नॉर्थ ईस्ट को कांग्रेस ने बर्बाद किया है। तभी जो कांग्रेस की सरकारें जब नॉर्थ ईस्ट में थी वहां डेवलपमेंट नहीं हुआ करते थे और वहां पर जितने कांग्रेस के बड़े नेता हैं वो करोड़पति हुआ करते थे। आज इसीलिए कांग्रेस वहां पर खत्म हो चुकी है।
जी।
नॉर्थ ईस्ट के आठ में से किसी स्टेट में कांग्रेस कुछ भी नहीं है। 25 लोकसभा के सीटों में से एक सीट भी कांग्रेस के पास नहीं है। मतलब वहां से कांग्रेस का बाइकॉट कर दिया गया है। लेकिन जहां तक Manipur में विद्रोह की बात है और विरोध करने की बात है कांग्रेस और राहुल गांधी की, ये तो पिछली यात्रा में जब दौरा किया था तो उस समय उन लोगों ने विरोध करके बता दिया था कि तुम यहां पर हमारे जख्मों पर मरहम लगाने नहीं आए बल्कि उसे कुरेदने आए हो, इसलिए विरोध हुआ था। राहुल गांधी ने यहां आकर बड़ी बड़ी बातें कही कि हम क्या लेकर वहां से आए, लेकिन फिर आप Manipur जाते हो और वहां से पूरे हिंदुस्तान में एक संदेश देना चाहते हो कि हम उस हिंसाग्रस्त क्षेत्र में जाकर घूम रहे हैं, लोगों को सांत्वना दे रहे हैं। लेकिन ये जो भाषण होगा, रैली होगी, जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे लगेंगे, तो अभी जो सिचुएशन है उसके अनुसार तो हिंसा और भड़क सकती है। मतलब अगर एन बीरेन सिंह की सरकार परमिशन दे देती है तो एक तरीके से एक पॉलिटिकल प्रेशर होगा और उसके बाद अगर परमिशन मिल जाए, राहुल गांधी वहां से चलें, विरोध तो बाद की बात है, एक भी कोई घटना हो तो Manipur सरकार को इनको वहीं पर गिरफ्तार कर लेना चाहिए, क्योंकि ऐसे सिचुएशन में आप किसी परिस्थिति को और खराब नहीं कर सकते हैं, और इसलिए पहला सवाल परमिशन को लेकर है, जो कि मिलने की संभावना बहुत ही कम है, क्योंकि वहां सिचुएशन ऐसा है। दूसरा सवाल यही है, अगर इन लोगों के दबाव में आकर इन बीरेन्द्र सिंह ने परमिशन दिया तो ये बात पुलिस को आदेश में कह दिया जाएगा कि यात्रा कहीं से गुजरे, वहां पर अगर हो हल्ला होता है, हंगामा होता है, तो सीधे राहुल गांधी को अरेस्ट करो।
क्योंकि राहुल गांधी तो सिक्योरिटी का भी पालन नहीं करते हैं, वो कुछ नहीं सोचते समझते हैं।
पिछली बार भी यही हुआ था, जब ये रोड से जाने की कोशिश कर रहे थे तो सिक्योरिटी का मसला ही क्रिएट हुआ, इसलिए बाद में इन्हों, इन्होंने चौपर का इस्तेमाल किया, क्योंकि वहां पर टेररिस्ट हैं एक तरफ से, और देश में अशांति पैदा करने वाले तत्व हैं जो चीन और म्यांमार के रास्ते भारत में उन लोगों को सहयोग कर रहे हैं जो यहां अराजकता पैदा करना चाहते हैं। तो ये तो टारगेट हो सकता है। ये राहुल गांधी और कांग्रेस को खुद समझना चाहिए कि अगर राहुल गांधी पर अटैक होता है, ये कांग्रेसी पूरे हिंदुस्तान में हल्ला हंगामा मचाएंगे। भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी वहां, फिर भी ऐसा हो गया। आप सिक्योरिटी लोगे नहीं, सिक्योरिटी ऑफिसर्स की बात मानोगे नहीं, कुछ दुर्घटना होती है तो जिम्मेदार दूसरे को बताओगे। मतलब अब इनकी यात्रा का मामला फंस चुका है। Manipur में या तो परमिशन दिया जाएगा या फिर इन्हें गिरफ्तार किया जाएगा।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो राहुल गांधी की यात्रा चारों तरफ से फंसती नजर आ रही है। जहां से यात्रा की शुरुआत होनी है उस ग्राउंड की परमिशन अभी तक कांग्रेस पार्टी को नहीं मिली है। अब आगे देखते हैं परमिशन मिल पाती है या नहीं। वैसे केसी वेणुगोपाल ने Manipur सरकार की तरफ से ग्राउंड की मंजूरी ना देने के संबंध में मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि ये कोई राजनीतिक रैली नहीं है, पर ये रैली कितनी राजनीतिक है, Manipur को भड़काने की कितनी बड़ी साजिश है, ये आप अच्छे से समझ गए होंगे। इस पे आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।